Welcome to my class. नमस्ते स्टूडेंट। बच्चों, आज हम कक्षा आठवीं की पूरक पाठ्य पुस्तक भारत की खोज का अध्ययन करने जा रहे हैं, जिसमें हम चैप्टर नंबर पढ़ेंगे सिक्स, जिसका शीर्षक है अंतिम दौर एक, और इस पाठ का ये सेशन नंबर चौथा है। सन अठारह सौ सत्तावन की महान क्रांति जातीयतावाद। अब देखिए, उस समय जो हम देखते हैं कि भारत में बहुत सारे युद्ध हुए, बहुत सारे विश्व युद्धों में भी हमें पता है पहला महा विश्व युद्ध। तो अठारह सौ सत्तावन की जो महान क्रांति हुई थी उसकी बीज, उसकी नींव कैसे हुई, इसका वर्णन आगे लेखक ने संक्षिप्त में किया है। ब्रिटिश शासन के लगभग एक शताब्दी के उपरांत बंगाल ने उससे समझौता कर लिया था। अब देखिए, हमने पढ़ा था कि जब ब्रिटिश शासन भारत पर आ, आ, शासक के रूप में कार्य कर रहे थे तो सबसे पहले जो भारत का ही हिस्सा था बंगाल, उस पर अधिक उन्होंने आक्रमणकारी उनका रूप दिखाई देता है। क्यों? क्योंकि सबसे पहले उन्होंने लगभग 50 वर्ष पहले ही बंगाल पर अपना साम्राज्य स्थापित कर लिया था, इसलिए वहां के लोगों ने इस शासन के खिलाफ शुरुआत जो आक्रमण की थी, जो विद्रोह की थी, यहाँ से ही मानी जाती है। और उस समय बंगाल का जो विरोध चालू था तो उसमें बहुत सारे समझौते कर लिए गए थे। अब क्योंकि बहुत सारे समस्याओं को, जैसे कि नैसर्गिक आपत्ति, अकाल का भी उनको बहुत सामना करना पड़ा था और उससे बहुत सारी जनता त्रस्त हो गई थी। अकाल से नष्ट हुए किसान नए आर्थिक बोझों के तले पीस रहे थे। अब इन सारे सारे लोगों के बीच में या जो आघात हो रहे थे वह आम जनता पर, किसान वर्ग पर हो रहा था। एक तो अकाल के अकाल के कारण भूखमारी या बहुत सारे समस्याओं से उनको गुजरना पड़ रहा था। और इस प्रकार ब्रिटिश सरकार ने भी नए नए कायदे कानून बन गए, बना दिए थे, तो किसानों को भी बहुत सारे लगान किसानों के द्वारा वसूल कर दिए जाए थे। तो इस प्रकार से आर्थिक बोझों से वह किसान वर्ग पीस रहा था। नया बुद्धिजीवी वर्ग पश्चिम की ओर इस आशा से देख रहा था कि अंग्रेजी उदारता के सहारे से ही प्रगति होगी। अब जब भारत में अंग्रेजों के द्वारा, ब्रिटिश सरकार के द्वारा शिक्षा का प्रचार हो रहा था तो इससे बुद्धिजीवी वर्ग की निर्मित हुई थी। बुद्धिजीवी वर्ग अर्थात नया पढ़े लिखा पढ़ा लिखा वर्ग। तो इस प्रकार से जो नया पढ़ा लिखा युवा वर्ग था तो उनको आशा थी कि किसी भी प्रकार से भारत पर अंग्रेजी सत्ताधीशों के द्वारा उदारता की भावना निर्मित हो सकती है, लेकिन उनके जो कायदे कानून थे वह बहुत ही अत्याचारी थे। भारत पर किसी भी प्रकार की उदारता उन्होंने नहीं दिखाई थी। लगभग यही स्थिति दक्षिण और पश्चिम भारत में मद्रास और मुंबई में थी। सिर्फ बंगाल की ही अवस्था नहीं थी, बल्कि मद्रास, मुंबई में भी और आगे। लेकिन उत्तरी सूबों में ऐसा झुकाव और समझौते की प्रवृत्ति नहीं थी। विशेष रूप से सामंत, सरदारों और उनके जो अनुयायी, अनुयायी अर्थात शिष्य में विद्रोह की चेतना बढ़ रही थी। अब देखिए, चाहे वो मद्रास हो, मुंबई हो या फिर बंगाल हो, जहाँ पर समझौते की भावना बढ़ रही थी, उसी तरह और दूसरी ओर क्या हो रहा था, उत्तरी सूबों में यह विद्रोह की भावना निर्मित हो रही थी कि किसी भी प्रकार से ब्रिटिश सरकार के कायदों कानूनों को हम, उनके अत्याचारों को हम सहन नहीं करेंगे, और इस प्रकार से उन्होंने अपने विद्रोह की चेतना बढ़ा दी थी। सामान्य जनता में भी असंतोष की और तीव्र ब्रिटिश विरोधी भावना खूब फैल रही थी और इस प्रकार उत्तरी सूबों में अधिकतर ब्रिटिश सरकार के खिलाफ आम जनता में असंतोष की भावना निर्मित हो गई थी और धीरे धीरे ब्रिटिश सरकार के विरोध में विद्रोह की भावना जोर से फैलने लगी। मई सन अठारह सौ सत्तावन में मेरठ की भारतीय सेना ने बगावत कर दी। अठारह सौ सत्तावन में जो यह विद्रोह की भावना जब हुई थी मेरठ में, वह अठारह सौ सत्तावन में जो बड़ा विद्रोह युद्ध हुआ था, उसका मूल आधार यह युद्ध माना जाता है। कहा जाता, अप्रैल महीने में 30 अप्रैल को अठारह सौ सत्तावन में ब्रिटिश सेना में भारतीय जो सैनिक थे उन्होंने विद्रोह किया था। किस प्रकार से विद्रोह किया था इसका वर्णन आपने शायद पढ़ा होगा कि जो सैनिक वर्ग होते थे उनको क्या करने पड़ते थे, जो बंदूकें के जो राइफल होते थे उनके उनको उनके जो कारतूस होते थे उनको मुंह से ये करना पड़ता था, निकालना पड़ता था। तो उस समय जो नब, नब्बे सैनिक थे भारतीय सैनिक, उसमें से पचासी सैनिकों ने उसका विरोध किया था। क्यों? क्योंकि जो बंदूक की जो कारतूसें होती थी उसमें अधिकतर गाय और सुअरों की जो चमड़ी होती थी उसके द्वारा बनाई गई जाती थी। और हिंदू और मुसलमानों धर्म में तो आ, आ, ये जो गाय या सुअर होते हैं उनको बहुत धार्मिक रूप से उनकी पूजा की जाती थी। तो इसके भारतीय सैनिकों को सैनिकों पर ब्रिटिश सरकार के जो बड़े बड़े अधिकारी होते थे वो बहुत ही बहुत उन पर अत्याचार करते थे और इस प्रकार उन बंदूकों के कारतूसों को वह जोर जबरदस्ती से उनको निकालने के लिए कहते थे। लेकिन ये जो उस समय जो नब्बे नब्बे भारतीय सैनिक थे उन्होंने उनमें से पचासी भारतीय सैनिकों ने उन कारतूसों को तोड़ने से मना कर दिया था और उसके फिर अंग्रेज सरकार के जो बड़े अधिकारी थे वो क्रोधित हो गए थे, फिर उनको उन्होंने दूसरे जेल में भिजवा दिया था। और उस समय जो भारतीय अन्य जो क्रांतिकारक थे उन्होंने उस समय योजना बनाई थी और उस योजना के अनुसार 10 मई अठारह सौ सत्तावन में मेरठ की भारतीय सेना ने बगावत कर दी थी। विद्रोह की योजना खुफिया ढंग से बहुत अच्छी तरह बनाई थी, लेकिन नियत समय से पहले हुए विस्फोट ने नेताओं की योजना ही बिगाड़ दी। यह केवल सैनिक विद्रोह से ही कई अधिक था। अब देखिए उस समय भारतीय सैनिकों को उन्होंने जिस जेल में रखा था उन, उनको उस जेल से निकालकर दिल्ली की ओर लेकर जाना था, लेकिन उन नेताओं ने जो योजना बनाई थी वह खुफिया जो सैनिक थे, चाहे वो भारतीय सैनिक हो या अंग्रेज सैनिक हो, उनमें से ही वह योजना भारत सरकार, ब्रिटिश सरकार के अधिकारियों तक पहुंचाई दी गई और इस प्रकार उनकी वह जो खुफिया ढंग से जो योजना बनाई थी उसका विस्फोट हो गया और उस समय वह विद्रोह का रूप बहुत ही आक्रामक रूप से होने लगा। और यह जो मेरठ में जो 10 मई अठारह सौ सत्तावन में जो बगावत हुई थी वही अठारह सौ सत्तावन के युद्ध की मूल आधार स्तंभ मानी गई है। यह केवल सैनिकों का विद्रोह नहीं था, बल्कि पूरे आम जनता का, पूरे भारत के लोगों के जनता का विद्रोह के रूप में बगावत हुई थी। इसका बड़ा बड़ी तेजी से प्रसार हुआ और इसने जन आंदोलन और भारतीय स्वाधीनता की लड़ाई का रूप ले लिया। और इस प्रकार 10 मई अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह था वो बहुत बड़ा जन आंदोलन और भारतीय स्वतंत्रता की लड़ाई का एक रूप, बड़ा आक्रामक रूप धारण कर लिया था। जन आंदोलन के रूप में यह दिल्ली संयुक्त प्रांत जैसा उन्हें आजकल कहा जाता है, मध्य भारत के कुछ भागों और बिहार तक ही सीमित था। अब देखिए यह जो विद्रोह हो रहा था वह पूरे भारत में नहीं फैला था, वह भारत के किसी छोटे से कुछ प्रांतों में ही फैला था, इसीलिए तो इसको अंतर्विरोध कहा गया है। मूलतः यह सामंतीय विस्फोट था जिसका नेतृत्व सामंत सरदार और उसके अनुयायी कर रहे थे। अब जो यह विद्रोह था वह विस्फोट था, वह सामंतीय लोगों का विस्फोट था और इसलिए सामंत सरदार और उनके अनुयायी अर्थात उनके शिष्य कर रहे थे। व्यापक रूप से फैली विदेशी विरोधी भावना से इसे बल मिल रहा था। अब देखिए फिर धीरे धीरे उसका व्यापकता उसकी बढ़ने लगी थी। इनके लिए मुगल राजवंश के उस अवशेष की ओर देखना अनिवार्य हो गया जो अब भी दिल्ली के राजमहल में बैठा था, लेकिन दुर्बल, बूढ़ा और अशक्त हो गया था। अब देखो ये सामंती सरदार वर्ग ने यह विद्रोह की भावना निर्मित की थी, लेकिन उस समय बहुत सारे मुगल राजवंश के लोग, राजा लोग ऐसे थे, उन्हें इस आ, आ, उन, वो अपने ही विलासिता में जीवन व्यतीत करे थे। उनको इस प्रकार से अमानुषता का जीवन के से कुछ लेना देना नहीं था। और इस प्रकार बहुत सारे दिल्ली के राजमहल में बहुत राजा दुर्बल, बूढ़े और अशक्त हो गए थे, अर्थात वह उन्हें गुलामगिरी के जीवन में व्यतीत रहना ही पसंद कर लिया था। हिंदू और मुसलमान दोनों ने विद्रोह में पूरी तरह हिस्सा लिया, लेकिन एक दूसरी तरफ हिंदू और मुसलमान इन्होंने एक आक्रामक रूप से विद्रोह आरंभ कर दिया था। इस विद्रोह ने ब्रिटिश शासन पर बुरा दबाव डाला और अंततः इसका दमन भारतीय सहायता से किया गया। अब देखिए, ये जो विद्रोह की भावना थी वह एक छोटे से प्रांत से शुरुआत हो गई थी, लेकिन उसका दबाव धीरे धीरे व्यापकता इसकी बढ़ने लगी तो ब्रिटिश शासन पर उसका दबाव पड़ने लगा था और इस प्रकार पूरे भारतीयों की सहायता से यह फिर आगे ब्रिटिश सरकार को उसकी तरफ ध्यान देना पड़ा। सामंत सरदारों के साथ व्यापक क्षेत्रों में आम जनता की सहानुभूति भी थी, लेकिन वे अयोग्य, असंगठित थे और उनके सामने कोई रचनात्मक आदर्श और सार्वजनिक हित नहीं था। अब देखिए, उनका जो आक्रामक का रूप था वह व्यापक क्षेत्रों में भले ही था, आम जनता की सहानुभूति उनके साथ थी, लेकिन आ, उनका जो आक्रमण करने का जो पद्धति थी उस वह अयोग्य रीति से हो रही थी और उसमें किसी भी प्रकार के संगठन नहीं थी, वह असंगठित रूप से आक्रामक विद्रोह हो गया था और उनके सामने किसी भी प्रकार का रचनात्मक आदर्श या सार्वजनिक हित नहीं था। अब देखिए, कोई भी अगर हम युद्ध करते हैं तो उस, उसको पहले से नियोजित रूप से किसी के नेतृत्व के द्वारा किया जाता है, लेकिन इसमें किसी भी प्रकार के रचनात्मक आदर्श या नेतृत्व नहीं था, लीडरशिप नहीं थी और न ही उसमें सार्वजनिक हित नहीं था, बल्कि उनका एक संप्रदाय के लिए ही उनका वह आक्रामक रूप था, इसलिए यह पूरे भारत में फैलने से वह कम हो गया। इस विद्रोह से कुछ श्रेष्ठ छापामार नेता उभर कर आए। इनमें सबसे तेजस्वी थे तात्या टोपे, जिन्होंने कई महीनों तक अंग्रेजों को परेशान किया। अब महाराष्ट्र में भी यह आक्रामक रूप दिखाई दे रहा था और उसमें से छापामार नेता, अर्थात हमें पता है कि शिवाजी महाराज के द्वारा जो छापामार नेता था उसका आगे अनुसरण किया गया है और उसमें से तेजस्वी नेता थे तात्या टोपे। आखिर में जब उन्होंने नर्मदा नदी को पार करके मराठा क्षेत्र में इस आशा में प्रवेश किया कि उनके अपने लोग उनकी सहायता और स्वागत करेंगे, तो उनके साथ धोखा हुआ। अब देखिए, इस विद्रोह में बहुत सारे नेता क्रांतिकारक थे, वह विद्रोह के रूप में आगे बढ़ रहे थे, लेकिन उनके खुद के निजी जो पारिवारिक संबंधों के कारण जो बिगड़े हुए जो अन्य संबंधी होते थे, वही इस प्रकार से उनके अच्छे कार्य में विघ्न बनते थे। तो इस प्रकार उन्होंने अपने, उनके ही लोगों ने उनका साथ नहीं दिया था, उनके साथ धोखा किया था।
इन सब के अलावा एक और विशिष्ट नाम जिसे आज भी आम जनता श्रद्धापूर्वक स्मरण करती है और वह है झांसी की रानी लक्ष्मीबाई का, जो 20 वर्ष की आयु में लड़ते लड़ते मारी गई थी। अब रानी लक्ष्मीबाई, इनके इतिहास के बारे में हम सबको पता है, कक्षा छह में हमें उनकी पूरी कविता हमसे, हमने पढ़ी है। तो रानी लक्ष्मीबाई जो उन्होंने अठारह सौ सत्तावन के लड़ाई में बहुत ही योगदान कार्य किया था, जब सारी जनता सोई हुई थी और अपने स्वतंत्रता के बारे में उनको किसी भी प्रकार का लेन देन नहीं था, तो ऐसे सोई हुई जनता को उन्होंने आजादी की भावना जागृत की थी और फिर उनकी जो तलवारें उनको फिर से युद्ध क्षेत्र में लाने के लिए उन्होंने बहुत प्रयत्न किए थे। जिस अंग्रेज जनरल ने उनका मुकाबला किया उसी से उनके बारे में कहा था कि वह विद्रोही नेताओं में सर्वोत्तम और सबसे बहादुर थी। यहाँ तक कि उनकी बहादुरी की तुलना वर्णन उनके हमारे जो शत्रु माने जाते थे उस समय अंग्रेजों के बड़े-बड़े जो अधिकारी थे उन्होंने भी उनकी बहादुरी के बखान किए थे कि सर्वोत्तम और जितने भी विद्रोही नेता क्रांतिकारक थे उसमें सर्वोत्तम सबसे बहादुर के रूप में रानी लक्ष्मीबाई ही का नाम लिया गया था। विद्रोह और उसके दमन के बारे में बहुत झूठा और भ्रष्ट इतिहास लिखा गया है। भारतीय उसके बारे में क्या सोचते हैं, यह बात शायद ही किताब के पृष्ठों तक छपकर पहुंच गई। अब देखिए उस समय विद्रोह का जो रूप लिया था तो अंग्रेजी सरकार अपने अनुरूप बहुत सारी झूठी बातें फैलाती थी और इस प्रकार जनता को में असंतोष की भावना और भी बढ़ रही थी। और जब भारतीय क्रांतिकारक या नेता अंग्रेजों के खिलाफ कोई आवाज उठाते थे अखबारों के माध्यम से तो वह उस समय रोक दी जाती थी। सावरकर ने लगभग तीस वर्ष पहले the history of the war of independence नामक जो किताब लिखी थी, पुस्तक लिखी थी, लेकिन उसकी पुस्तक उस तत्काल अंग्रेज सरकार के द्वारा जब्त की गई थी और वह अब तक भी जब्त मानी जाती है। क्यों? क्योंकि जब इस प्रकार की किताबें छपी जाती थी तो उसमें जनता और भी जागरूक हो जाती थी और फिर असंतोष की भावना निर्माण हो सकती थी और अंग्रेज सरकार के खिलाफ वह और भी जमकर आगे आ सकती थी। तो इस प्रकार के भावनाओं को रोकने के लिए अंग्रेज सरकार के द्वारा इस प्रकार के लिखित हुए पुस्तकों को छपने से बंद कर दिया जाती या फिर अंग्रेज सरकार उसको जब्त कर लेती थी। इस विद्रोह ने ब्रिटिश शासन को झकझोर कर रख दिया। सरकार ने अपने प्रशासन का पुनर्गठन किया। ब्रिटिश पार्लियामेंट ने ईस्ट इंडिया कंपनी से देश को अपने हाथ में ले लिया। जिस भारतीय सेना ने अपनी बगावत से विद्रोह की शुरुआत की थी वह नए सिरे से संगठित हुई। तो इस प्रकार जो धीरे धीरे यह जो विद्रोह हो रहा था तो उस विद्रोह का आक्रामक रूप के वजह से बहुत सारे ब्रिटिश सरकार ने अपने कायदे और भी का मजबूत बना लिए थे और भी कठोर बना लिए थे। और फिर भारतीय सेना ने बगावत से विद्रोह की शुरुआत की थी और फिर से नए, वो बार बार हार जाते थे, फिर भी नई संगठना वह आरंभ कर देते थे। देखते हैं कठिन परिच्छेद, इन परिच्छेदों में आए हुए कठिन शब्दों का अर्थ। बुद्धिजीवी पढ़ा लिखा वर्ग, अनुयायी शिष्य, दुर्बल बलहीन, असंगठित कोई संगठन होना, छापामार छुप छुप कर युद्ध करने की पद्धति, पुनर्गठन फिर से गठन करना। तो बच्चों, इस प्रकार हमने लेखक के द्वारा किस प्रकार से भारत में अंतर्विरोध की भावना निर्मित हो रही थी इसका वर्णन पढ़ा। आगे लेखक भी बहुत सारी जानकारी हमें देने वाले हैं, उसको हम पढ़ेंगे इसके अगले भाग में।